नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। अभी मेरे ख्याल से सैटरडे को हमारी फाइनेंस मिनिस्टर और पीएसबी के एमडी के साथ एक बैठक हुई थी। उसके दोस्तों कुछ चीजें सामने निकल के आ रही हैं कि उस मीटिंग में एक्चुअली हुआ क्या था। वैसे बहुत कुछ मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूं। अब जो नया अपडेट आया है, यानी कि उससे उस मीटिंग में क्या हुआ, जो बैंक के एमडी हैं उन्होंने क्या अपना पक्ष रखा, आज की वीडियो साहब उसी चीज कोई और इशारा करती है। देखो दोस्तों, बैंक एमडी जितने भी थे हमारे पीएसयू बैंक के, उन्होंने वित्त मंत्री जी से कहा कि साहब हमारी स्थिति हर क्षेत्र में बहुत मजबूत है। सारे अपडेट मैंने अपने व्हाट्सएप और telegram channel पे लगा रखे हैं। उन्होंने कहा कि कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है अमेरिका के बैंकों में जितनी भी क्राइसिस आए, किसी भी प्रकार के किसी भी देश में किसी भी बैंक में क्राइसिस आ रही, कोई फर्क हमें नहीं पड़ेगा, चाहे हमारा बैंक छोटा है या बड़ा है, हर मोर्चे पर हम सक्षम हैं। यही चीज तो सुनना चाहती थी हमारी हमारी जो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी, यही चीज तो सुनना चाहती थी। वो देखना चाहती थी कि कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है, अगर कोई दिक्कत परेशानी है तो बताएं। किनसे कहा? एमडी, जो बैंक के एमडी थे। लेकिन जब बैंक के जितने भी एमडी थे उन्होंने कहा कि किसी प्रकार की कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, हर क्षेत्र में जो हमारे पीएसयू बैंक है वो शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अफवाहों पर ध्यान नहीं देना है। इन चीज़ों को उन्होंने बहुत गौर से कहा है कि अफवाहें जितनी भी चल रही हैं कि ऐसा हो जाएगा, ये बैंक डूब जाएगा, इस बैंक में खतरा है, आरबीआई ने इस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया। गूगल में भी आप न्यूज़ देखते होंगे तो उन न्यूज़ से आपको बच के रहना है। अब आरबीआई लाइसेंस क्यों रद्द करता है, ये चीज़ें समझने सोचने की हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो वगैरह, बहुत चीज़ों को देख के ही आरबीआई साहब कदम उठाता है और आरबीआई जो भी कदम उठाता है वो बैंक हित में होते हैं। थोड़े दिन तक उस पर पाबंदी रहती है, बाद में वो चीज़ें हट जाती है जैसे ही बैंक की आर्थिक स्थिति खुलती है। अब जब नहीं हटती बैंक, ऐसा लगता है आरबीआई को इसके बस का नहीं है भाई बैंक चलाना, तो लाइसेंस क्या होता है, रद्द हो जाता है और फिर इंश्योरेंस के आधार पर कस्टमर को पैसा मिल जाता है। तो अफवाहों पे ध्यान नहीं देना है। चुनिंदा बैंकों के शेयर्स मैं आपके लिए सजेस्ट करता रहता हूं। एसबीआई, बायोनडीप है, आईसीआईसीआई बैंक, इस तरह के बैंक जो हैं ये बिल्कुल सेफ हैं। अपडेट के माध्यम से मैं आपको समझाने की कोशिश भी करता हूं। एचडीएफसी है, गिरावट में थोड़े थोड़े स्टॉक बाय करो, मौका है, पैनिक है। तो ओवरऑल इस मीटिंग में जो निष्कर्ष यही निकला कि अभी हाल फिलहाल कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, ऐसा जितने भी बैंक के एमडी थे उन्होंने समझा दिया हमारी जो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को। इसीलिए मेरे ख्याल से अब आगे शायद कोई स्टेप सरकार ना उठाए, चाहे वो मर्जर को लेकर हो या कैपिटल इन्फ्यूजन को लेकर हो। बाकी निजीकरण की खबरें आ जाएं तो मैं कह नहीं सकता और मेरे ख्याल से वो आ सकती हैं। फाइनली जो होगा वो तो आपको पता है, लेकिन उसका अनाउंसमेंट अभी नहीं होगा। तो ये अपडेट था, एक छोटा सा वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। बाकी इजाजत दीजिए मुझे, नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ होगी मुलाकात, तब तक इंतजार। फाइनली नमस्कार।